Hello everyone, welcome back again to my YouTube tutorial. तो आज के इस ट्यूटोरियल में हम buffer overflow attack को कंटिन्यू करेंगे। तो इसके पहले वाले ट्यूटोरियल में हमने buffer overflow का ओवरव्यू देखा था, हमने देखा था कि बफर क्या होता है और फिर देखा था buffer overflow attack क्या होता है। तो अगर आपने मेरा ये पहला वाला वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ इसका एक पार्ट वन ज़रूर देख लेना, तो आपको ये बहुत अच्छे से ईजिली समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो आज के वीडियो में हम देखेंगे कि हम अपने आप को buffer overflow attack से कैसे बचा सकते हैं और सेकेंड हैकर अटैकर्स कैसे buffer overflow attack कर करते हैं अपने इसमें, और फिर डायग्रामेटिक वे में पूरा buffer overflow attack देखेंगे ताकि वो आप आपके एग्जाम में अच्छे से लिख पाओ। ठीक है, तो सबसे पहले तो हम देखेंगे कि how to protect against buffer overflow attack. तो सबसे पहले मैंने आपको बताया था buffer overflow attack में क्या रहता है कि बफर क्या होता है। सबसे पहले तो बफर होता है कंटेनर्स ऑफ डेटा, जिसमें डेटा स्टोर होता है, और buffer overflow attack में अटैकर जो है जितना अमाउंट ऑफ डेटा वो कंटेनर स्टोर कर सकता है उससे ज़्यादा डेटा सप्लाई कर देता है, ताकि आपकी एप्लीकेशन क्रैश हो जाती है। फॉर एग्जांपल, अगर आपकी एप्लीकेशन ने फ़ोन नंबर मांगा है जो है टेन डिजिट और अटैकर ने लैक्स ऑफ डिजिट का फ़ोन नंबर एंटर कर दिया और उसके बाद भी बहुत कुछ एंटर कर दिया, तो इससे क्या है, चांसेस है कि आपकी एप्लीकेशन क्रैश हो जाए। ठीक है, तो ये हो गया buffer overflow attack का एग्जाम्पल। तो सबसे पहले तो buffer overflow attack से बचने के लिए दो लोगों को ध्यान रखना पड़ेगा, प्रोग्रामर और दूसरा ऑर्गेनाइजेशन। तो सबसे पहले प्रोग्रामर का सबसे मेन पार्ट है कि प्रोग्रामर को अपने कोड को अच्छे से हैंडल करना पड़ेगा, अपना कोड ऐसा रखना पड़ेगा कि ऑपरेटिंग सिस्टम और जो आपकी एप्लीकेशन है वो अच्छे से डेटा के एक्सेस को मैनेज कर सके। ठीक है, तो basically the type of attack is possible due to purely written application code और ऑपरेटिंग सिस्टम कोड। अभी वो जो मैंने आपको एग्जांपल बताया था टेन डिजिट फ़ोन नंबर वाला, तो अगर प्रोग्रामर उसको हैंडल कर लेता अपने कोड में कि चेक लगा देता कि नहीं यूज़र को टेन डिजिट नंबर ही एंटर करना है, नहीं तो आपका कोड एक्सेप्ट नहीं करेगा, इससे वो अटैक पॉसिबल नहीं होता। तो प्रोग्रामर बेसिकली अटैक क्यों होते हैं, क्योंकि एप्लीकेशन कोड और ऑपरेटिंग सिस्टम कोड को अच्छे से नहीं लिखते हैं प्रोग्रामर, है ना। तो buffer overflow attack से बचने के लिए प्रोग्रामर और ऑर्गेनाइजेशन दोनों को ही कुछ चीज़ें इंश्योर करनी चाहिए। सबसे पहले तो मैंने आपको बताया, सबसे पहले तो प्रोग्रामर को अपने कोड को प्रॉपरली टेस्ट और हैंडल करना चाहिए। फॉर एग्जांपल, उसको सारी overflow कंडीशन को अपने कोड में हैंडल करना चाहिए। उसके बाद ऑर्गेनाइजेशन को अपने ऑपरेटिंग सिस्टम और एप्लीकेशन को अप टू डेट रखना चाहिए, उसके लेटेस्ट वर्जन को इंस्टॉल करना चाहिए। ठीक है, और सर्विस पैक और पैचेस को इंस्टॉल करना चाहिए। सर्विस पैक और पैचेस जनरली सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए इंस्टॉल किए जाते हैं, तो ये दो बातों का ध्यान रखना चाहिए। अब हम देखेंगे कि अटैकर buffer overflow attack का यूज़ कैसे करते हैं। तो attacker buffer buffer overflow attack का यूज़ करके तीन चीज़ें कर सकते हैं। सबसे पहले तो आपके एप्लीकेशन में मेलिशियस कोड को इंजेक्ट करते हैं, injection of malicious code into the application. उसके बाद वो डिनाइल ऑफ सर्विस अटैक भी कर सकते हैं, उसके बाद सीक्वल इंजेक्शन भी कर सकते हैं अटैकर, ठीक है। तो इतनी सारी चीज़ें वो कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो अटैकर क्या करेंगे, आपके एप्लीकेशन को जितना भी इनपुट चाहिए, फॉर एग्जांपल आपकी एप्लीकेशन यूज़र नेम या ईमेल आईडी मांग रही है, तो उससे ज़्यादा वो डेटा प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि मान लो कि आपकी एप्लीकेशन ने ईमेल आईडी मांगी, तो ईमेल आईडी के पीछे वो क्या करेंगे कि एक malicious code, for example C का एक कोड लिख दिया जो आपके कंप्यूटर को एक वायरस का कोड है वो, ठीक है। तो इसकी हेल्प से वो आपके कंप्यूटर में मेलिशियस कोड भी इंजेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि आपकी एप्लीकेशन तो क्या कर रही है, कितने भी डेटा को एक्सेप्ट कर रही है, और हो सकता है कि वो एप्लीकेशन इतनी पुअरली लिखी गई हो कि वो मेलिशियस कोड को भी एग्जीक्यूट कर दे, ठीक है। फॉर मैंने फ़ोन नंबर का एग्जांपल लिया है कि फॉर एग्जांपल एक एप्लीकेशन है जिसमें टेन डिजिट फ़ोन नंबर डालना है, ठीक है। तो अटैकर क्या करता है, थाउजेंड डिजिट का फ़ोन थाउजेंड डिजिट्स डाल देता है, उसके बाद एक ऐसी कमांड लिख देता है जिससे मेलिशियस कोड एग्जीक्यूट होगा, ठीक है। अब क्या होता है कि चूँकि सॉफ्टवेयर प्रोग्राम अच्छे से नहीं लिखा गया है और हैंडल प्रॉपर एरर हैंडलिंग अच्छे से नहीं की गई है, तो ये मेलिशियस कोड का प्रोग्राम जो है वो एग्जीक्यूट हो जाएगा, ठीक है। तो example is programmer ask to enter ten digit mobile number और user enter thousand digit followed by command to execute malicious code. Because the software program does not have proper error handling, it execute the command. Simple है, एक बार आप पढ़ लेना। उसके बाद इसके अलावा जो है अटैकर डीओएस कंडीशन भी रेज कर सकते हैं, ठीक है, buffer overflow attack करके। अब हम देखेंगे डायग्राम के थ्रू कि buffer overflow attack की पूरी समरी इस डायग्राम में लिखी हुई है। सबसे पहले तो बफर क्या होता है। बफर मैंने आपको बताया था कि ये एक कंटेनर होता है डेटा का। तो बफर टेम्पररी स्टोरेज एरिया रहता है जिसकी कैपेसिटी लिमिटेड होती है, ठीक है। अब overflow मतलब पता ही लग रहा है किसी चीज़ का overflow मतलब एक कंटेनर तो है वो हंड्रेड के बी डेटा ही होल्ड कर पा रहा है, पर किसी ने उसको टू हंड्रेड के बी डेटा दे दिया। तो buffer overflow occur when a program try to store more data in buffer than the storage capacity. मतलब किसी की स्टोरेज कैपेसिटी से ज़्यादा डेटा को स्टोर करना, ठीक है। अब अटैक कब होता है, जब ये जो ओवर रिडन डेटा रहता है, जो overflow डेटा रहता है, जो एक्स्ट्रा डेटा रहता है, वो अपने पास के मेमोरी को ओवरराइट कर देता है और आपके सिस्टम को करप्ट कर देता है, आपकी एप्लीकेशन को करप्ट कर देता है। तो the data will overflow another buffer, ठीक है, and overwrite and corrupt the data store in the adjacent buffer. तो इसको बोलेंगे अटैक। तो बफर स्टोरेज एरिया, overflow मतलब डेटा का स्टोरेज स्टोरेज एरिया से बाहर, अटैक मतलब उस आ, मतलब डेटा का overflow के कारण आपकी पास वाले बफर को करप्ट हो जाना, इसको बोलेंगे हम अटैक। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आ रहा है और हेल्पफुल लग रहा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और मेरी वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.